नमस्कार, Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। हमारी Sanskriti IAS की टीम ने आपके लिए एक नया इनिशिएटिव लिया है, जिसमें आज हम राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के बारे में बात करेंगे और इस श्रृंखला को आगे भी कंटिन्यू रखेंगे, जिसमें हम आपको इसी तरह के कुछ टॉपिक से रूबरू कराएंगे, उनके बारे में कुछ जानकारियां भी उपलब्ध कराएंगे। अब जान लेते हैं कि ये राष्ट्रीय खेल पुरस्कार क्यों इम्पोर्टेंट है। देखिए, स्टेट पीसीएस के हर एग्जाम्स में आप देखेंगे चार से पांच क्वेश्चन इसके आते ही आते हैं। वहीं यूपीएससी ने भी एक नया ट्रेंड बनाया है, खेल से रिलेटेड उन्होंने भी कुछ क्वेश्चंस पूछना शुरू कर दिया है, तो इस संदर्भ से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के अपने हम इस नए टॉपिक को। तो जान लेते हैं पहले राष्ट्रीय खेल पुरस्कार होते क्या हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं, उसमें से किन किन खिलाड़ियों को ये दिए जाते हैं। तो देखते हैं। देखिए, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार छह खेल पुरस्कारों को दिया जाने वाला एक सामूहिक नाम होता है। ये केंद्रीय युवा कल्याण और खेल मंत्रालय द्वारा हर वर्ष एक अच्छा प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है। ये भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्र भवन में समारोह के दौरान दिया जाता है, जिसे आमतौर पर उनतीस अगस्त को प्रदान किया जाता है। दो हज़ार चार से अन्य खेल पुरस्कारों के साथ Tenzing Norgay national adventure award भी दिया जाने लगा है। और आपको बता दें कि दो हज़ार बीस तक बारह सौ उनसठ व्यक्तियों और संगठनों को विभिन्न राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों से अब तक सम्मानित किया जा चुका है। तो देख लेते हैं कि वो छह पुरस्कार कौन-कौन से हैं। चलिए देखते हैं उनको। पहला है मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, दूसरा अर्जुन पुरस्कार, तीसरा द्रोणाचार्य पुरस्कार, चौथा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, पांचवा मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, छठा है और अंतिम है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। अब हम इनके डिटेल में जाएंगे और देखेंगे किस किस खिलाड़ियों को ये प्रदान किया गया है। देखते हैं। यदि हम पहले खेल यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी की बात करें तो इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छप्पन से सत्तावन में हुई थी। पिछले एक वर्ष की अवधि में अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में शीर्ष प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला ये ट्रॉफी है। जैसा कि इसके नाम से ही समझ पा रहे होंगे आप कि ये पुरस्कार अबुल कलाम आज़ाद के नाम पर रखा गया है, जिन्हें आमतौर पर मौलाना आज़ाद के रूप में भी जाना जाता था, जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के वरिष्ठ नेताओं में से एक और स्वतंत्र भारत में पहले शिक्षा मंत्री थे। इस तरह की चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। अब ये देख लेते हैं किस किस यूनिवर्सिटी को इस ट्रॉफी से सम्मानित किया गया है। यदि हम बात करें दो हज़ार बीस की, तो पंजाब यूनिवर्सिटी यानी चंडीगढ़ में ये विश्वविद्यालय है। पंजाब यूनिवर्सिटी को पंद्रह बार इस ट्रॉफी से सम्मानित किया जा चुका है। दो हज़ार पंद्रह सोलह में, दो हज़ार सोलह सत्रह में, दो हज़ार सत्रह अठारह में और दो हज़ार उन्नीस में और अभी दो हज़ार बीस में भी इसको सम्मानित किया गया है। किस किस को सम्मानित किया गया है आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। अब हम दूसरे पुरस्कार यानी अर्जुन पुरस्कार की ओर बढ़ते हैं और जानते हैं ये कब कैसे किसको दिया जाता है।
अर्जुन पुरस्कार 1961 में स्थापित किया गया था। यह खिलाड़ियों को पिछले चार वर्षों की अवधि में लगातार उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है। इस पुरस्कार में क्या-क्या दिया जाता है? अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा, प्रमाण पत्र, औपचारिक पोशाक और 15 लाख रुपए का नगद इसमें शामिल रहता है। इसके नाम से आप समझ पा रहे होंगे अर्जुन पुरस्कार किसके नाम पर पड़ा होगा। हम आपको बता दें, प्राचीन भारत के संस्कृत महाकाव्य महाभारत के केंद्रीय पात्रों में से एक अर्जुन के नाम पर इसका नाम रखा गया है। अब देखते हैं कि ये पुरस्कार किन-किन खिलाड़ियों को दिया गया है जिन्होंने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया होगा और किस-किस वर्ष में दिया गया है। यदि हम हाल ही की बात करें तो 2020 में कुल 27 व्यक्तियों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 19 विभिन्न खेलों से संबंधित व्यक्तियों को इसमें सम्मान दिया गया है, जिसमें निशानेबाजी से 3, एथलेटिक्स, बैडमिंटन, मुक्केबाजी, क्रिकेट, हॉकी और कुश्ती से 2-2 और तीरंदाजी, बास्केटबॉल, घुड़सवारी, football, golf, kabaddi, kho kho, lawn tennis से एक-एक व्यक्ति इसमें शामिल है। तीन व्यक्तियों को इसमें पैरा स्पोर्ट्स से भी सम्मानित किया गया है। पिछले कुछ वर्षों में कितने लोगों को दिया गया है ये पुरस्कार, उनकी संख्या आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें, अदरवाइज हम पीडीएफ आपको उपलब्ध करा देंगे इसका। अब हम तीसरे पुरस्कार यानी कि द्रोणाचार्य पुरस्कार के बारे में जानेंगे। कब स्थापित किया गया, किस किस को दिया गया, एज इट इज जैसे बाकी पुरस्कार दिए गए हैं। तो इसको उन्नीस में स्थापित किया गया था। यह प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय आयोजनों में पदक विजेता बनाने के लिए कोचों को दिया जाता है, यानी कि ये कोचों को ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार में द्रोणाचार्य की एक कांस्य प्रतिमा, एक प्रमाण पत्र और औपचारिक पोशाक और 15 लाख रुपए का नगद पुरस्कार इसमें शामिल रहता है। और द्रोणाचार्य के नाम से आप समझ पा रहे होंगे कि प्राचीन भारत के संस्कृत महाकाव्य महाभारत का एक ये पात्र था और उन्हीं के नाम पे इस पुरस्कार का नाम भी पड़ा है। तो देख लेते हैं ये पुरस्कार किन-किन को दिया गया है और किस-किस वर्ष में दिया गया है। यदि हम 2020 की बात करें तो हॉकी के लिए जूड सेबेस्टियन को दिया गया है और मल्लखंब के लिए योगेश मालवीय जी को दिया गया है। वैसे ही और भी कई नाम हैं, आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। 2019 में भी ये दिया गया है। एथलेटिक्स के लिए, बैडमिंटन के लिए, टेनिस के लिए इनके कोचों को दिया गया था। 2018 में भी बॉक्सिंग और टेनिस इत्यादि के लिए दिया गया है। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर और स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं ताकि ये आगे परीक्षा में आपको एक बार रिवाइज करने में आसानी रहेगी। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न के बारे में अब हम जानेंगे, ये कब स्थापित हुआ और ये किस किस को दिया गया है। इस खेल की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे के बीच में की गई थी। यह खिलाड़ियों को पिछले चार वर्षों की अवधि में किसी खिलाड़ी द्वारा सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाने वाला पुरस्कार है। इस पुरस्कार में क्या-क्या शामिल है? एक पदक, एक प्रमाण पत्र और 25 लाख रुपए का कैश। आपको हम बता दें कि इस पुरस्कार का नाम पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। यह भारत का, जैसे कि आपको पता ही है कि सर्वोच्च खेल सम्मान है। देख लेते हैं इसमें किस किस को, किस किस खिलाड़ियों को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है अब तक।
इसमें बहुत ही चर्चित नाम अभी आपने 2021 में सुना होगा, एथलेटिक्स के लिए नीरज चोपड़ा को, फ्री स्टाइल कुश्ती के लिए रवि कुमार दहिया को, बॉक्सिंग के लिए लवलीना बोरगोहेन को। इसी प्रकार से और भी कई खेल हैं जैसे हॉकी, पैरालंपिक, शूटिंग, इन सब के लिए भी कुछ खिलाड़ियों को इसमें सम्मानित किया गया है। वहीं 2020 की लिस्ट भी आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, 2018, 2019 की भी। लेकिन अभी जो अभी महत्वपूर्ण है वो है वर्तमान का डाटा, तो उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा। अब हम बढ़ते हैं अपने पांचवें पुरस्कार यानी कि मेजर ध्यानचंद्र पुरस्कार। कंफ्यूज मत होइएगा, पहले था मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न और अब है मेजर ध्यानचंद्र पुरस्कार। इन दोनों में डिफरेंस है, जब आप दोनों को पढ़ लेंगे तब आप समझ पाएंगे कि वो डिफरेंस क्या है। तो चलिए बिना देरी के इसको शुरू करते हैं। मेजर ध्यानचंद्र पुरस्कार 2002 में स्थापित किया गया था। यह व्यक्तियों को खेल विकास में आजीवन योगदान के लिए दिया जाता है। और इस पुरस्कार में क्या-क्या शामिल है? ध्यानचंद की प्रतिमा, एक प्रमाण पत्र, औपचारिक पोशाक और 10 लाख रुपए का नगद पुरस्कार। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि ये लाइफ टाइम खेलों में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए पुरस्कार दिया जाता है और इस पुरस्कार का नाम एक भारतीय फील्ड हॉकी खिलाड़ी यानी कि ध्यानचंद जी के नाम पर रखा गया है, जिन्होंने 1926 से लेकर 1948 तक 20 वर्षों के करियर के दौरान 1000 से अधिक गोल दिए थे। चलिए देख लेते हैं ये पुरस्कार हाल ही में अभी किस-किस को दिया गया है। आप अपनी स्क्रीन पर 2020 की प्राप्तकर्ताओं की सूची को देख रहे होंगे, जिसमें पहला नाम एथलेटिक्स के लिए कुलदीप सिंह भुल्लर को, वहीं दूसरा जिंसी फिलिप्स को भी एथलेटिक्स के लिए, बैडमिंटन के लिए प्रदीप श्री कृष्ण गांधी को, बॉक्सिंग के लिए लाखा सिंह को, फुटबॉल के लिए सुखविंदर सिंह संधू को। ऐसे अन्य कई भी नाम हैं जिन्हें आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहीं 2019 की लिस्ट भी आपके सामने है, 2018 की भी। लेकिन जैसा मैंने बताया कि ऑब्वियसली अभी जो रिसेंट में जिनको पुरस्कार से सम्मानित किया गया वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उसी से रिलेटेड हमारे एग्जाम्स में मोस्ट प्रॉब्ली क्वेश्चंस आते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के अब अंतिम खेल को देख लेते हैं, जिसका नाम है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार को 2009 में स्थापित किया गया था। यह पिछले तीन वर्षों की अवधि में खेल प्रचार और विकास के क्षेत्र में एक दृश्यमान भूमिका निभाने के लिए संगठनों यानी कि ऑर्गेनाइजेशंस को, जिसमें निजी और सार्वजनिक दोनों और व्यक्तियों को भी दिया जाता है। एक अगर एडिशनल पॉइंट हम इसमें देखें तो हिंदी में इस पुरस्कार का नाम राष्ट्रीय खेल संवर्धन पुरस्कार के रूप में अनुवादित होता है। यह युवा मामले और खेल मंत्रालय के द्वारा हर वर्ष प्रदान किया जाने वाला एक पुरस्कार है। अब देखते हैं ये पुरस्कार किस किस को दिया गया है। अपनी स्क्रीन पर देखिए, इसकी लिस्ट दी गई है। 2020 की अगर हम बात करें तो खिलाड़ियों का रोजगार एवं खेल कल्याण उपाय के लिए वायुसेना खेल नियंत्रण बोर्ड को, कॉर्पोरेट सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन, जिसमें तेल और प्राकृतिक गैस निगम को दिया गया है। अब हम बात करते हैं अपने राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के बारे में। अब अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि 2020 में किन किन को ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, 2019 में भी और 2018 में भी। इनके नाम आप नोट कर सकते हैं या फिर पीडीएफ में उपलब्ध ही रहेगा, आप उनसे देख सकते हैं, एक बार एक नजर डाल सकते हैं इन पर। तो आज के इस टॉपिक को हम यही समाप्त करते हैं और इसी तरह से आगे भी एक नए नए टॉपिक्स लेकर आएंगे हम। यदि आपको हमारा ये इनिशिएटिव अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर इसमें कोई चीज़ और ऐड की जा सकती है तो उसको भी हमें सजेस्ट कर सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।